आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में। अगर आप फेसबुक का इस्तेमाल करते हैं और इसका इस्तेमाल करते हुए आपने बहुत सारे फ्रेंड्स बनाए हुए हैं फेसबुक अकाउंट पे, यानी कि अपने फेसबुक अकाउंट पे आपके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जिनसे आप दिन रात चैट करते रहते हैं और बहुत सारी मेमोरीज आपने अपने इस फेसबुक अकाउंट के ज़रिए बनाए हुए हैं, यानी कि अपने फेसबुक अकाउंट में आपने बहुत सारे मेमोरीज बनाए हुए हैं और इसी के साथ आपने बहुत सारे पोस्ट भी शेयर किए हुए हैं, बहुत सारी चीज़ें आपने, बहुत सारी एक्टिविटी यहाँ पे अपने फेसबुक अकाउंट में आपने बहुत सारी एक्टिविटी जो है अपने फेसबुक ऐप में की हुई है अपने फेसबुक अकाउंट के ज़रिए। और इन सब के बाद आप ये चाहते हैं कि आप अपने किसी पर्टिकुलर फ्रेंड का जो चैट है आप उसे पूरी तरह से कैसे डाउनलोड कर सकें, और या फिर आपने अपने जितने भी फ्रेंड्स से अभी तक चैट किए हुए हैं उन सबों का जो चैट हिस्ट्री है, यानी कि आपने जो भी मैसेजेस भेजे हुए हैं या उन्होंने आपको जो भी मैसेज भेजे हुए हैं उन सबों को आप स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते हैं और उसके बजाय आप उन सबों को डाउनलोड करना चाहते हैं, वो सारे के सारे चैट्स जो हैं उन्हें आप डाउनलोड करना चाहते हैं, या फिर आप अपने फेसबुक अकाउंट का जितना भी डाटा है चैट से लेकर आपने जितने भी पोस्ट किए हुए हैं, जितने भी एक्टिविटीज़ हैं, सबों को आप डाउनलोड करना चाहते हैं और आपको ये नहीं पता है कि आप किस प्रकार से अपने फेसबुक ऐप में, आप अपने फेसबुक अकाउंट के ज़रिए अपने फेसबुक अकाउंट का जितना भी डाटा है आप उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो फिर आपको इस वीडियो को अंत तक देखते रहना है। उसके बाद आप ये समझ जाओगे कि आपको अपने फेसबुक अकाउंट का जितना भी डाटा है, चाहे वो चैट हो या फिर कोई भी एक्टिविटी हो, वो सारे के सारे आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो अपने फेसबुक अकाउंट का कोई भी डाटा डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में आपको तीन लकीरें दिखेंगी या फिर एक डीपी का आइकन दिखेगा अपने फ़ोन के राइट साइड के कॉर्नर में, और उसके बाद आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपका मेन्यू खुल के आ जाता है और आपके प्रोफाइल मेन्यू के आने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे में एक सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन नज़र आते हैं। यहीं पर आपको सबसे ऊपर में एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपका सेटिंग्स का जो पेज है वो खुल जाता है। इस पेज के खुलने के बाद आपको यहाँ पर अकाउंट्स वाले सेक्शन में आपको यहाँ पर एक्सेस एंड कंट्रोल का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक नया पेज खुलता है, जहाँ पर आपको डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करते ही आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, जहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन में एक डिलीट अकाउंट का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे में कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जो कि एक ब्लू कलर के बटन में है। आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने अकाउंट डिलीशन का एक पेज खुल जाता है। इस पेज के खुलने के बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन का एक ब्लू कलर का बटन दिख जाएगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। इसके ऊपर टैप करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलेगा। इस पेज के खुलने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रॉल करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा जहाँ पर है डाउनलोड योर इन्फॉर्मेशन, यानी कि आपने अभी तक कितने फ़ोटोज़ यहाँ पे पोस्ट किए हुए हैं और कितने सारे पोस्ट हैं, जो भी चैट्स हैं वो सारे के सारे डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर एक डाउनलोड इन्फो का एक बटन दिख रहा होगा, आपको इसके ऊपर टैप करना है। और इसके ऊपर टैप करते ही आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, एक नया इंटरफेस आएगा, जहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद, थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद आपको सबसे नीचे में आपको एक क्रिएट फाइल का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। और यहाँ पर किसी भी तरह का फाइल बनाने से पहले आपको कुछ और ऑप्शंस हैं जिन्हें आपको फॉलो कर लेना है। जैसे कि आप ये चाहते हैं कि आप किसी एक रेंज में, यानी कि कोई पर्टिकुलर डेट से लेकर किसी एक डेट तक आप अपने इन्फॉर्मेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पर डेट रेंज का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसके ऊपर टैप करना है। और यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है जहाँ पर डेट रेंज लिखा हुआ है। इसके ऊपर टैप करके आपको अपने फ़ोन में जो भी डेट है उसे आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, उसे सेट कर लेना है और इसके बाद आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर अगर आप जो भी फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं वो आप किस फॉर्मेट में डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे कि एच टी एम एल हो या फिर कोई भी फॉर्मेट हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पर फॉर्मेट वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपने उस फॉर्मेट को चूज़ कर लेना है कि आप एच टी एम एल में आप अपने डाटा को डाउनलोड करना चाहते हो या फिर जेसॉन में। तो हम इसे एच टी एम एल में ही रहने देते हैं। उसके बाद आपका जो मीडिया क्वालिटी है उससे आप हाई में रखना चाहते हैं या कैसा रखना चाहते हैं वो चूज़ करने के लिए यहाँ पर मीडिया क्वालिटी वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है और अपने मीडिया क्वालिटी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर क्रिएट फाइल वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। इसके ऊपर टैप करते ही आप, और जैसे आपने क्रिएट फाइल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप किया वैसे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा जहाँ पर आपका एक डेट दिख रहा होगा और वहाँ पर लिखा हुआ होगा पेंडिंग, यानी कि आपका जो फाइल है उसके लिए आपने रिक्वेस्ट भेज दिया है फेसबुक टीम को और इसके बाद आपका ये जो फाइल है वो क्रिएट हो जाएगा। और जब ये पेंडिंग स्टेट हट हट जाएगा उसके बाद आपको इसे डाउनलोड कर लेना है, या फिर आपका ये जो इन्फॉर्मेशन है ये आपके ईमेल पे भी भेज दिया जाएगा अगर आपने अपने अपने फेसबुक अकाउंट से अपने ईमेल को लिंक किया हुआ है, या फिर आपको मैसेज में कोई लिंक मिल जाएगा और उसके बाद आपको उस डाटा को जो है डाउनलोड कर लेना है उस लिंक के ज़रिए। और उसके बाद आपका जो भी चैट वगैरह है वो सारा का सारा आपको मिल जाएगा एक जिप फाइल में।
और उस जी फ़ाइल को आपको एक्सट्रैक्ट करके आपने उस डाटा को बाहर निकाल लेना है और उसे आप फिर पढ़ सकते हैं, या फिर आपको जो भी यूज़ करना है आप उस डाटा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो स्टेटस है वो अभी भी पेंडिंग में है। ये पेंडिंग से हटने में आपको कुछ टाइम लग सकता है, जैसे कि बारह घंटा या चौबीस घंटा। उसके बाद आपका एक कॉपी जो है आपका इन्फॉर्मेशन का वो यहाँ पर सेव हो जाएगा, वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आप ये समझ गए होंगे कि आप अपने फेसबुक का जो भी डाटा है आप उसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को रखते हैं बस यहीं तक, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।